हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल में। मैं प्रशांत कुमार शुक्ला advocate. साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे दिल्ली हाई कोर्ट का एक और इम्पोर्टेंट लेटेस्ट जजमेंट के बारे में, जो DV act की धारा 17 और 19 से रिलेटेड है और जहां पत्नी द्वारा एक अपील दायर की गई कि इसको निवास की ज़रूरत है, मकान की ज़रूरत है, जहां दिल्ली हाई कोर्ट ने उसकी जो मांग कर रही थी 17 और 19 धारा के तहत DV act के, उसके आवेदन को खारिज कर दिया। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना तो मत भूलिएगा। और यह एक इम्पॉर्टेंट जजमेंट है जो कि हाल ही में आया है, जिसमें इसके जो इम्पोर्टेंट तथ्य यानी कि इस पूरा इसका केस का मामला क्या है वो जानते हैं। मामला ये था कि जो अपील करता है यानी पत्नी और प्रतिवादी के बीच का जो विवाह हुआ था वो 1999 में हिंदू रीति रिवाजों और समारोह के अनुसार संपन्न हुआ था। उसके बाद विवाह से क्रमशः यानी कि 2004 और 2010 में उन्हें दो बच्चे यानी कि एक बेटी और एक बेटे का जन्म हुआ। अपीलकर्ता ने अनुरोध किया कि 30/8/1999 को प्रतिवादी के साथ उसकी शादी के बाद वह प्रतिवादी यानी उसके पति, उसके माता-पिता और रिश्तेदार के साथ घरेलू रिश्तों में जहां की पंजाबी बाग जो कि दिल्ली में रह रही थी। अपीलकर्ता ने यह भी आरोप लगाया कि प्रतिवादी और उसके माता-पिता द्वारा दहेज की मांग पूरी नहीं की गई, इसलिए उसे विभिन्न प्रकार के क्रूरताओं का शिकार होना पड़ा और अपने वैवाहिक रिश्ते को बचाने के लिए दोनों ने पक्षों ने फरवरी 2008 में अपने की दो कीर्ति नगर यानी कि किराए के एक मकान में चले गए, जिसके बावजूद प्रतिवादी और उसके माता-पिता अन्य रिश्तेदारों ने अत्याचार और बेरोटोक जारी रख जारी रहा। अपीलकर्ता ने दावा किया कि उससे व्यवस्थित होकर योजना को आगे बढ़ाने में प्रतिवादी ने मकान अपने दिल्ली से निवास के अधिकार के अपने दावों को विफल करने को खुद को वहां से हटा लिया। अपीलकर्ता के अनुसार यह भी दावा किया गया कि जब दो हज़ार नौ में वह जब दूसरी बार गर्भवती हुई तो 13/7/2010 को पार्टियों यानी कि पार्टियों को एक बेटा हुआ, जहां 17/7/2010 को अस्पताल से छुट्टी मिलने के बाद प्रतिवादी यानी कि अपीलकर्ता को नाबालिग बेटे के साथ अपने माता-पिता के घर ले गई और उन्हें इस बहाने से वहां छोड़ दिया गया कि उसे अपने माता-पिता के घर में बेहतर देखभाल प्रदान किया जाएगा। तब से वह अपने माँ अपने बच्चों के साथ मायके में रह रही है। और उसने आगे यह भी आरोप लगाया कि उसके और उसके माता-पिता द्वारा किए गए विभिन्न प्रयासों के बावजूद प्रतिवादी ने उन्हें कभी भी अपने वैवाहिक घर में वापस नहीं ले गई और वह अपने माता-पिता की दया पर उनके साथ रह रही। अपीलकर्ता ने यह भी आरोप लगाया कि पहले प्रतिवादी बच्चों की स्कूल की फीस का भुगतान करता था, वर्ष 2012 में ऐसा उसने करना बंद कर दिया। यह भी आरोप लगाया गया कि प्रतिवादी ने पहले उसे जानबूझ के वैवाहिक घर से निकाल दिया, फिर और उसे अपनी कंपनी से वंचित करने के लिए कीर्ति नगर में किराए के मकान में ले गया। उसके बाद उनके एक बेटे को जन्म पर प्रतिवादी अपीलकर्ता को दोनों बच्चों के साथ उसके माता-पिता के घर भी छोड़ दिया, जिससे कि वह अपने वैवाहिक रिश्ते से वंचित हो गई।
वर्ष 2014 में प्रतिवादी ने हिंदू विवाह अधिनियम के यानी कि धारा तेरह वन आई ए और आई बी के तहत तलाक मांग करने वाली एक याचिका दायर की। तलाक की कार्यवाही में अपीलकर्ता ने DV act की धारा 26 के साथ पढ़ी जाने वाली जो धारा होती है 17 और 19 एक आवेदन दायर किया, जिसमें उसने एक पंजाबी बाग में एक संपत्ति उनका साझा घर होने का दावा करते हुए रहने के निर्देश देने की मांग की गई। अपीलकर्ता ने अपने और अपने बच्चों के लिए साझा घर में सभी सुविधाएं और प्रदान करने का निर्देश देने की मांग की। अपीलकर्ता ने दावा यह भी किया कि प्रतिवादी पति ने अपने तलाक याचिका में स्वीकार किया कि दोनों पक्ष वर्ष दो हज़ार उन्नीस निन्यानवे पंजाबी बाग के एक वैवाहिक घर में एक साथ रह रहे थे और ये भी दोनों पक्षों में जो बड़ी बेटी का जन्म में वह वैवाहिक घर में हुआ था। साथ ही साथ प्रतिवादी पति ने यह भी कहा कि वह अट्ठाईस दो दो हज़ार अठारह से प्रतिवादी और उसके बच्चों के भरण पोषण के लिए पचहत्तर हजार रुपये का भुगतान भी कर रहा था। प्रतिवादी ने यह भी दावा किया कि अपीलकर्ता ने उसे छोड़ दिया था और अपने माता-पिता के साथ रह रही थी। उसके सर्वोत्तम प्रयासों के बावजूद उसने अपनी कंपनी में शामिल होने से भी इनकार कर दिया, जिसके कारण उसे क्रूरता और परित्याग के आधार पर तलाक की याचिका दायर की। जबकि प्रतिवादी पति ने यह भी दावा किया कि वर्ष 2016 में उसके पिता अस्वस्थ थे, जिनकी बाद में वर्ष 2017 में मृत्यु हो गई। इस अवधि के दौरान थोड़े समय के लिए वह पंजाबी बाग जहां अपने भाई के घर पर रह रहे थे। उनके पिता की मृत्यु के बाद उनकी मां की मानसिक रूप में अस्थिर हो गई और अस्वस्थ हो गई और उन्हें अपनी मां की देखभाल करनी पड़ी, इसलिए वह कभी-कभी अपनी मां के साथ रहते थे। इस और वह हमेशा कीर्ति नगर में अपने किराए के आवास पर लौट आते थे, जो कि साल 2018 था। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट बात इस पूरी केस में थी। याचिकाकर्ता के तरफ से जो तर्क दिया गया ये था कि प्रतिवादी यानी कि पति ने अपीलकर्ता द्वारा गए आरोपों से इनकार किया और कहा कि अपीलकर्ता पत्नी को उसके या उसके परिवार के सदस्यों द्वारा कभी भी प्रताड़ित नहीं किया गया और ना ही दहेज की कोई मांग की गई। प्रतिवादी ने इस बात से इनकार किया कि 12/7/2010 को उसने अपीलकर्ता को कुकरेजा अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसने अपने बेटे को जन्म दिया। उसने आगे यह भी कहा कि अपील अपीलकर्ता ने ना उसे केवल एक बार फोन किया जब वह अस्पताल में भर्ती थी और उसकी मां ने उसे उनसे पूरे मेडिकल बिल का भुगतान करने और उसे छुट्टी दिलाने के लिए भी कहा था। उन्होंने ये भी कहा था कि अपीलकर्ता की मां के कहने पर कुछ काम के लिए अस्पताल से बाहर गए थे। जब वह अस्पताल में लौटे तो उन्होंने देखा कि अपीलकर्ता पहले से अपने माता-पिता के साथ जा चुकी थी। ये भी आपत्ति लगाई कि पक्ष 2010 से ही अलग-अलग रह रहे हैं। इतने वर्षों के बाद अपीलकर्ता ने किसी भी घरेलू हिंसा के अभाव में डीवी अधिनियम के तहत कोई भी आवेदन को बरकरार नहीं रखा जा सकता। तो ये याचिकाकर्ता की तरफ से तर्क दिया गया। प्रतिवादी की तरफ से क्या तर्क दिया गया? प्रतिवादी की तरफ से ये तर्क दिया गया कि आ, आ, आवेदन के अपने उत्तर में प्रतिवादी ने यह कहा कि जो डीवी अधिनियम के प्रावधान यानी कि पीड़ित महिलाओं की सुरक्षा के लिए निहित है, जबकि अपीलकर्ता यानी पत्नी ने जानबूझकर उसे छोड़ दिया। वर्ष 2010 में अपने माता पिता के साथ रह रही है और यह भी कहा गया कि अपीलकर्ता यानी कि पत्नी डीवी अधिनियम के तहत एक पीड़ित व्यक्ति के दायरे में नहीं आती। प्रतिवादी ने यह भी आगे कहा कि डीवी अधिनियम 17, 19 और 26 के प्रावधानों के तहत उसके खिलाफ कोई भी मामला नहीं बनता है, क्योंकि आवेदन विवाह विच्छेद की मांग करने वाली याचिका में दायर किया गया था और केवल इस आधार पर ही खारिज किया जा सकता है। प्रतिवादी पति ने यह भी प्रस्तुत किया गया कि अपीलकर्ता के पिता की मृत्यु के बाद उसकी जो संपत्ति का एक बटे तीन हिस्सा में ही मिला था और इस तथ्य में न्यायालय से वह उसने कोई भी बात छुपाया नहीं गया। इस प्रकार अपीलकर्ता यह भी दावा नहीं कर सकता कि वह एक बेसहारा व्यक्ति और एक साझा घराना है। तो कोर्ट ने प्रतिवादी के इस बातों को सुना और जो कि और एक इम्पॉर्टेंट बात कोर्ट के समझ रखी गई कि प्रतिवादी पति जो वर्ष 2010 में अपीलकर्ता पत्नी से अलग रह रहा है, वर्ष 2014 में अपीलकर्ता से तलाक मांग करते हुए एक याचिका भी दायर की, जिसमें धारा 17 और 19 के तहत एक आवेदन भी दायर किया गया जो डीवी अधिनियम निवास का अधिकार की मांग कर रहा है। अपीलकर्ता ने आरोप लगाया कि प्रतिवादी ने जानबूझकर उसे कीर्ति नगर किराए के आवास में स्थानांतरित किया, जबकि प्रतिवादी ने दावा किया कि वह अपने विवाहित जीवन को बचाने के लिए स्थानांतरित हुआ। तो ये था प्रतिवादी का तर्क। आइए जानते हैं कि न्यायालय ने क्या तर्क दिया। न्यायालय ने यह तर्क दिया कि वर्ष 2018 में जो कि अपीलकर्ता ने दावा किया था कि पार्टियों में बेटे की विकलांगता एक और सामाजिक संचार के क्षेत्रों को कमी का पता चलता है। और प्रतिवादी पति ने यह भी दावा किया कि वर्ष 2019 में कोविड 19 में महामारी के कारण वित्तीय अस्थिरता का उसके पास कोई अपने भाई के साथ रहने के अलावा कोई विकल्प ही नहीं था और उसके बाद उसे कम दर की तलाश अपने किराए के आवास को बदलने के लिए मजबूर होना पड़ा। किराए का प्रतिवादी पति ने इस बात से भी इनकार किया कि उसने अपने बच्चे या पत्नी को छोड़ दिया। उसने इस बात पे इनकार, इस बात से भी इनकार किया कि पंजाबी बाग में आवास अपीलकर्ता पत्नी द्वारा उसके नाबालिग बच्चों के लिए एक साझा घर था। उन्होंने सहानुभूति से भी प्रस्तुत किया कि जिस किराए के आवास में वह वर्ष 2008 से रह रहे थे वह पार्टियों का एक वैवाहिक घर था, इसलिए अपीलकर्ता को धारा 19 के दायरे में पंजाबी बाग की संपत्ति यानी कि साझा घरेलू संपत्ति के रूप में दावा करने की अनुमति नहीं दी जा सकती। तो और ये भी बात रखी गई और उसके बाद पक्षों के जो वकीलों द्वारा ये दलील विस्तार में सुना गया कोर्ट ने, और ये भी रखी गई कि अपीलकर्ता और शादी के बाद जिस वैवाहिक घर में आई वह पंजाबी बाग दिल्ली में था, जिसका स्वामित्व प्रतिवादी के माता पिता के पास था। उसके बाद माना जा सकता है कि वे किराए में रह रहे थे कीर्ति नगर, जो कि दिल्ली में आवास था। अपीलकर्ता का जो मकान जो दिल्ली में साझा निवास के अधिकार का दावा कर रहा है, जो कि प्रतिवादी के भाई का घर है, जिसके लिए उसकी जो बिक्री 18/3/2000 के माध्यम से खरीदा गया था, इसलिए उस संपत्ति पे 2008 में पार्टियों के कीर्ति नगर किराए के आवास में स्थानांतरित दो साल बाद खरीदी गई थी। पूरी याचिका या किसी भी आवेदन में कोई भी दावा नहीं किया गया कि प्रतिवादी के भाई का घर वह साझा परिवार है और जो पंजाबी बाग एक्सटेंशन रहने के बाद कोई भी सबूत ना होने के कारण अपीलकर्ता के घर निवास पे अधिकार का दावा नहीं कर सकता। तो ये चीज़ कोर्ट ने देखा और अपने तर्क में दिया। साथ ही साथ ये भी तर्क दिया कि अपीलकर्ता ये स्थापित करने में सक्षम नहीं है और जो मकान है वो दिल्ली का एक साझा घर है और जिसके अलावा ऊपर यानी जो मतलब कि जो चर्चा हम लोगों ने की कि अपीलकर्ता को भरण पोषण ऑलरेडी मिल रहा है और उसके घर के खर्चों के लिए वह जिम्मेदार हो सकता है, क्योंकि जो उसको भरण पोषण मिल रहा है जो कि उसके घर के खर्चों के लिए जिम्मेदार होता है और उसके पास एक वैकल्पिक एक निवास भी है क्योंकि वो अपने पैतृक घर में रह रही है। जिससे प्रतिवादी ने यह भी दावा किया कि ना उस अपीलकर्ता पर पिता की मृत्यु के बाद डीवी अधिनियम की जो धारा है उसमें का, जो कानूनी जो कार्रवाई है उसको शुरू करने की स्वतंत्रता प्रदान की जा सकती है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट जजमेंट जो हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट का आया है। आशा करते हैं जजमेंट आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा या दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं एक next video next judgement series के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।